शिमारू किड्स हिंदी से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें और यूट्यूब आप पर बेल आइकन को प्रेस कीजिए जहाँ बना आप एक महान राजा हैं देश विदेश में हर कोई आपकी तारीफ करता है शुक्रिया आप अपनी सल्दनत का पूरा ध्यान रखते हैं और हर एक को अपने परिवार की दरह मानते हैं पर पर क्या क्या मैं किसी को नजर अंदास कर रहा हूं या कोई पराया महसूस कर रहा है जिस तरह से आप सभी की जरूरतों का खयाल रखते हैं क्या कभी आपने अपने पूर्वजों के वारे में सोचा है मेरे पूर्वज मैं उनकी जरूरतों का खयाल कैसे रख सकता हूं अल्ला उनकी रूह को सुकून दे वो तो खुदा को प्यारे हो गए आप जरू कि माफ जावना मेरा मकसद आपको परेशान करने का नहीं था क्या आपने किसी को स्वर्ग भेजा आपके पूरवजों की जरूरत का पता लगाने के लिए क्या तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है कोई कैसे स्वर्ग की यात्र करके वापस आ सकता है जावना मैंने एक सिध्ध योगी के बारे में सुना है जो किसी को भी स्वर्ग भेज सकता है और वापस भुला सकता है वजीर अब्दुल्ला उनके भग्त है हम उन्हें बुलवा कर इसकी जानकारी ले सकते हैं ठीक है, तुम वजीर अब्दुल्ला से कहो कि कल वो दर्बार में योगी राज को बुलाएं जैसे आपकी मर्जी जहापना आपने योगी राज को बुलाया है, क्या वो यहाँ दर्बार में मौजूद है जहापना, योगी राज निरंजन बाबा दर्बार के बाहर इंतिजार कर रहे हैं अगर आपकी इजाज़त हो तो उन्हें बुलाया जाए बुलाईए उन्हें योगी राज निरंजन बाबा हाजिर हो आपका स्वागत है योगी राज हमने सुना हैं कि आप किसी को भी स्वर्ग भेज कर वापस बुला सकते हैं हम जानना चाहते हैं कि हमारे पूरवजों को स्वर्ग में कोई तकलीफ तो नहीं है मैं अवश्य ऐसा कर सकता हूँ जाबना किन्तो आपको किसी ऐसे व्यक्त को भेजना होगा जिस पर आपको पूरा भरोसा हो और जो आपके करीब हो मेरे ख्याल से बीरवल को स्वर्ग भेजना चाहिए और कोई नहीं जिस पर आप इतना भरोसा करते हैं फिर वो आपके अजीज भी है मुझे यकी हैं कि वो आपका हुक मानेंगे और स्वर्ग के सुखों के परवा ना करते हुए वापस भी आएंगे बीरवल क्या आप हमारे लिए यात्रा करेंगे जरूर जहापना आपकी ओर से यात्रा करना मैं अपनी खुशकिस्मती समझूंगा योगी जी इस यात्रा में कितना समय लगेगा मैं वापस कब तक आ सकता हूँ और मैं जाओंगा कैसे ये विधी कहा होगी योगी जी वैसे तो इस क्रिया को कहीं भी किया जा सकता है पर हम इसे पवित्र नदी यमना के तट पर संपन करेंगे जहापना क्यूंके मैं काफी समय तक घर से दूर रहूँगा इसलिए मैं आपसे चार-पांच दिन की महलत चाहूँगा जाने से पहले कुछ काम पूरे करने है जरूर बीरबल योगिराज जी बीरबल पांच दिन के बाद इस यात्रा के लिए रवाना होंगे खिप्या तैयारियां शुरू करें आदात जहाँपना बंबोले बंबोले जय भोले बंबोले अलाख निरंजान अलविता जहाँपना अलविता दोस्त जल्दी लोटना मैं जल्दी हाजिर हो जाओंगा जहाँपना राजा बीरबल जिन्दावाज योगिराज जी हमें आपकी शक्तियों पर पूरा भरोसा है लेकिन क्या आपको यकीन है कि बीरबल पर कोई आच नहीं आएगे निशिंत नहें जहाँपना मैं आज तक नेक लोगों को स्वर्ग भेच चुका हूँ लेकिन आज तक किसी को कोई परिशानी नहीं हुए हम माफी चाहते हैं बंबोले बंबोले अलख निरंजान अलख निरंजान बीरबल अब स्वर्ग की और निकल चुके हैं और दो महिनों में वापस लोटाएंगे यदि वो स्वर्ग के सुखों के महजाल में ना फसे तो जरूर वापस लोटेंगे बीरबल से ज्यादा भरोसे मंद कोई नहीं है ना जहापना बिलकुल, बिलकुल प्रिया पूर्ण हो गई अब हमें बीरबल की वापसी की प्रतिक्षा करनी चाहिए शुक्रिया योगी महराज शैंशा अकपर जिनावाज राजा बीरबल जिनावाज और इसलिए जैपूर के किले को मजबूत बनाने की जरूरत है जहापना माफ कीजे मान सिंग जी हमें अपने दोस्त बीरबल की बहुत याद आ रही है करीब दो महीने हो चुके हैं उन्हें स्वर्क की यात्रा पर गए हुए योगी राज ने क्या कहा था मेरे ख्याल से उन्होंने दो महीने कहा था जी हाँ जहाँ पना पर उन्हें ये भी कहा था कि ज्यादा तर लोग लौट के नहीं आते क्योंकि उन्हें स्वर्क के सुक इतने भाज आते शायद बीरबल ने भी वही रहने की ठानली हो नहीं बिल्कुल नहीं मुझे बीरबल पर पूरा भरोसा है वो लौट कराएंगे आदा अब जहाँपना खुशाम अदीर कैसे हैं आप मैं बिल्कुल ठीक हूँ जहाँपना शुक्रिया बताईए बताईए हमें अपनी यात्रा के बारे में बताईए और कैसा हाल है वहाँब जहाँपना मेरी यात्रा बहुत अच्छी रही जितना सुना था स्वर्ग उससे कहीं ज्यादा सुन्दर है मैं आपके पूर्वजों से मिला सभी से वे सब बिल्कुल ठीक है दरसल योगी जी ने सच कहा था स्वर्ग जाकर लोटना बहुत मुश्किल है पर आपसे बाल क्यों इतने बड़ा रखें जहाँ पना उन्होंने मेरे जरीय आपके लिए दर्ख्वास भेजी है स्वर्ग में नाई न होने के कारण मेरे बाल बढ़ गए स्वर्ग में सब के बाल लंबे हैं इसलिए वो चाहते हैं कि हो सके तो आप अपना नाई वहाँ भेज दें जरूर इसी वक्त हमारे नाई को बुलाईए योगी राज के साथ अच्छा हुआ कि हमने योगी राज जी को हमारे साथ रहने के लिए आमंत्रित किया वो भी यहीं पर है आदाब योगी जी योगी राज जी ये अच्छा हुआ कि हमारे नाई ने सुझाया कि हम किसी को स्वर्ग भेजें बीरबल ने अभी अभी हमें बताया है कि हमारे पूर्वजों को नाई की जरूरत है इसी लिए उन्हें स्वर्ग भेजने की तैयारियां करें कल सुबे ही ये काम हो जाना चाहिए अब्दुल्ला के कहने पर किया वो बीरबल की शोहरत से जलता है मैं इतनी जल्दी मरना नहीं चाहता नहीं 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 मुझ पर रहम करें यदि मैं जलती भी चिता पर वेठाया जाऊंगा तो मैं जरूर मर जाऊंगा मैं नहीं जानता कि बीरबल कैसे बच गए लेकिन मैं नहीं बच पाऊंगा हम बहुत शर्मिंदा हैं अपने दोस्त बीरबल के खिलाफ इस घिनोनी साज़श से सिपाहियों, इस नाई और पाखंडी योगी को काल कोठी में डाल दो और वजीर अब्दुल्ला, मैं चाहूं तो तुम्हें इस जुर्म के लिए फासी पर लट्टा सकता हूं लेकिन तुमने हमारी इतने वर्ष्णों तक सिवा की, इसलिए तुम्हारी जान बख्ष रहा हूं लेकिन आइंदा मैं तुम्हारी सूरत नहीं देखना चाहता मैं तुम्हें देश निकाला दे रहा हूं सिपाहियों, इसे हमारी सरहत के बाहर छोड़ाओ मेरे शातिर दोस्त मुझे बताओ, जो हम सभी जानने के लिए बेचैन है तुम्हें उस साजिश का पता कैसे चला, और तुम जलती हुई आग से बचे कैसे जहापना उस दिन जब योगी राज दरबार में पहली दफ़ा आये थे और पवित्र अगनी जला कर मुझे स्वर्ग में भेजने की विधी बता रहे थे तब ही मैं समझ गया था के दाल में कुछ काला है इसलिए मैंने आपसे पांच दिनों की महलत मागी जिन में मैंने एक सुरंग खुदवाई जो के उस जगा से शुरू होकर मेरे घर तक जाए और उस दिन जब मैं चिता पर पहुँचा मैं बिल्कुल वहाँ खड़ा था जहां से सुरंग का गुप्त दर्वाजा था और जैसे ही आग लगाई गई मैंने खुफिया दर्वाजा खोला सुरंग में उत्रा और सीधे अपने घर गया इस साजिश का परदा फार्ष करने के लिए मैं चाहता था के उन में से कोई अपना जुर्म कबूल करें और इन में सबसे कमजोर महरा था नाई इसलिए स्वर्ग से वापस आने में दो महीने और ये लंबे बाल शाबाश बीरबल शाबाश कोई तुम्हारी बराबरी नहीं कर सकता लाजवाब बढ़िया बहुत खूब शुक्रिया शुक्रिया बीरबल शिंदावाद बीरबल शिंदावाद ही किइस ले खूब थीबंग, सबस्केव पास जूब शुक्रि को थीजारी थे को एलो यहाद बीए लाजब दूब